नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल के आई कि केंद्रीय कर्मचारियों को मिला बड़ा तोहफा, आप परिवार वालों को मिलेंगे सवा लाख रुपए। तो दोस्तों, परिवार वालों को सवा लाख रुपए कैसे मिलेंगे हम आपको सब डिटेल में बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज़ आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच सके। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, इन दिनों केंद्र सरकार अपने सैंतालीस लाख अड़सठ हजार कर्मचारी और अड़सठ लाख बासठ हजार पेंशन भोगियों पर मेहरबान है। केंद्र सरकार ने सातवें वेतन आयोग के तहत केंद्रीय कर्मचारियों के बाद अब उनके परिवार वालों के लिए बड़ा ऐलान किया है। केंद्र सरकार ने केंद्रीय कर्मचारियों की फैमिली को मिलने वाली सुविधा में बढ़ोतरी का ऐलान कर दिया है। दरअसल अगर पति पत्नी दोनों सरकारी कर्मचारी हैं तो सीसीएस उन्नीस सौ बहत्तर के तहत कवर है तो उनके परिवार को भी फैमिली पेंशन का हिस्सा बनाया जाएगा। रिटायरमेंट के बाद अगर दोनों सदस्यों की मौत हो जाती है तो उनके बच्चों को दो पेंशन मिल सकती है, जिसके तहत पेंशन की अधिकतम राशि सवा लाख रुपए होगी। हालांकि इसके लिए कुछ शर्तें रखी गई हैं। सीसीएस पेंशन उन्नीस सौ बहत्तर के रूल चौवन के मुताबिक अगर पति और पत्नी दोनों पेंशन के नियमों के तहत आते हैं तो उनकी मौत के बाद उनके दो बच्चों को फैमिली पेंशन मिलेगी। नियमों के मुताबिक अगर सरकारी नौकरी में रिटायरमेंट के बाद किसी एक सदस्य की मौत हो जाती है तो फैमिली पेंशन दूसरे सदस्य को मिलती है। वहीं अगर रिटायरमेंट के बाद दोनों सदस्यों की मौत हो जाती है तो उनके बच्चों को फैमिली पेंशन की सुविधा मिलेगी। पेंशन रूल चौवन के तहत पहले सदस्य की कर्मचारी की मौत पर बच्चों को फैमिली पेंशन के रूप में पैंतालीस हजार रुपये मिलने का कानून था। अगर बच्चों को दोनों फैमिली पेंशन दी जाती है तो सब रूल दो के मुताबिक यह राशि सत्ताईस हजार रुपये होती थी। छठे वेतन आयोग के नियमों के मुताबिक सीसीएस रूल के तहत अधिकतम पेंशन की राशि नब्बे हजार रुपये के पचास प्रतिशत और तीस प्रतिशत की दर से दो फैमिली पेंशन मिलती थी। नब्बे हजार के हिसाब से यह राशि पैंतालीस हजार रुपये और सत्ताईस हजार रुपये होती थी। लेकिन सातवें वेतन आयोग के तहत पेंशन की अधिकतम राशि ढाई लाख रुपए तय है। फैमिली पेंशन के नए नियम के मुताबिक पति पत्नी दोनों सरकारी कर्मचारी है और रिटायरमेंट के बाद दोनों की मौत हो जाती है तो सवा लाख रुपए की एक पेंशन और दूसरी फैमिली पेंशन पिचहत्तर हजार रुपये की नॉमिनी बच्चों को मिलेगी। सरकार ने नए नियमों में ढाई लाख रुपए महीने के हिसाब से फैमिली पेंशन तय की गई है। सूचना के मुताबिक पैंतालीस हज़ार रुपये की जगह पर कुल ढाई लाख रुपए का पचास प्रतिशत यानी कि सवा लाख रुपए नॉमिनी को फैमिली पेंशन के रूप में मिलेंगे। सत्ताईस हज़ार रुपये की पेंशन को अब ढाई लाख रुपए का तीस प्रतिशत यानी कि पचहत्तर हज़ार रुपये दे दिए जाएंगे। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।